एक बार सुर्पदमन नाम के एक राक्षस ने अपने कठोर तपस्या से भगवान शंकर को खुश कर लिया कर दो । कर दो हम तुम्हारी तपस्या से खुश हुए हैं सुर्प दमन मांगो क्या वर्दान मांगते हो जय हो भोलेनात धन्य भाग जो आपके दर्शन हुए मुझे वर्दान दीजिए कि मैं अजय हो जाओं कोई भी मुझे परास्त ना कर सके मैं अजय हो गया अब मुझे कोई भी नहीं हरा सकता अब देवतागण बचकर कहां जाएंगे शिप जी के इस बर्दान से देव लोग पर मुसीबत आ गई सुर्प दवन ने देवताओं को हरा कर बंदी बनाना शुरू कर दिया इंडर दिव बड़ी मुश्किय से जान बचा कर भागे झाहा रहाएंगे वहाएंगे झाहा जो झाफ दुरूğ झाहाyah झाहाँ रक्षस राज, सब देवताव को बंदी बना लिया है, सिर्फ इंद्र देव बच निकले है, और दक्षिड भारत की पहाडियों में जाकर चिप गए है उसको भी ढूंड कर बंदी बनाओ, मैं कैलाश परवत जा रहा हूँ, अपने इश्ट देव शंकर जी से मिलने कहां भागे जा रहे हो वरुण देव, अगर तुम अपनी भलाई चाहते हो, तो रुख जाओ मैं तुम्हें बंदी नहीं बनाओंगा, सच, तुम भी और देवताओं की तरह बंदी नहीं बनना चाहते, तो मेरा एक काम करो, काम, कैसा काम, मेरे प्रकोप से डरकर, इंद्र दक्षिन भारत में कहीं छुप गया है, दक्षिन भारत बास्यों ने उसे चुपा कर, मुझस मुझसे घदारी की है, उन्हें इसकी सजा मिलेगी, तुम वहां मेख ले जाना, बंद कर दो, एक बूंत पानी भी वहां ना बरसने पाए, सूखे से तड़ पेंगे, तो इंद्र को मेरे हवाले कर देंगे, जैसा मैंने कहा है, वैसा करो, वरना तुम भी, हाहाहाहाहाहाहा मैं मजबूर हूँ, इस दुस्ट की आग्या मानी नहीं पड़ेगी वरुन देव के प्रकोप से पूरे दक्षिन भारत में सूखा पड़ गया, वहां की बुरी हालत देखकर, रीशी अगस्ते का मन भर आया, और वो ब्रम्भा जी को खुश करने के लिए यग्य करने बैठ गये, अम प्रम्भा जी आप्यो नमसा, ओम् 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 प्रम्भा जी आ आपका यज्य सफल हुआ मुनिवत कहिए क्या चाहते हैं प्रणाम ब्रम्हदेव प्रभु आप इस प्रदेश की हालत देख रहे हैं पानी की एक बून नहीं है इंसान, पशु, पक्षी, पेड, पौदे सब नस्ठ हो रहे हैं आप तुरंद कैलाश परवत पर भगवान शंकर के पास चाहिए उनकी जटा से गंगा बहती हैं वही आपकी इच्छा पूरी कर सकते हैं जैसी आपकी आज्या प्रभु जैस प्रभु प्रहें? प्रहें एफमें एएएएएएएएएए अरे मुशक, तुमारी तुम पूछे बन गई मुझे ठंद लग जाएगी, क्या करते हैं प्रभू अरे यह तो रिशी अगस्तिया है यह बहुत ग्यानी सन्यासी है चुप अग्यादी जीप लगो अब मुनीवर यह जल लेकर दक्षिन भारत जाएंगे क्यों ना हम भी चलें मैंने दक्षिन भारत का प्रदेश नहीं देखा है उनसे पूछो वो हमें साथ ले चलेंगे पूछने पर तो कभी नहीं ले जाएंगे हम चुप चाप इनके पीछे पीछे चलते हैं इतनी दूर तक तो मैं धंक जाओंगा प्रभू आलसी कहींगा चल बड़ा आनन्द आएगा हुआ है आ Сам कर दो कर दो कर दो चुचा हुचा हुचा चुचा हुचा लो वहाँ पशुपक्षी पाने के बगैर प्यासे मर रहे हैं और मुनिवर आराम करने बैठ गए मैं तो ठक गया चलते चलते मुनिवर भी ठके हुए हैं कहीं सो गए तो ना जाने कितना समय व्यार्थ हो जाए हाँ परंतो हम क्या कर सकते हैं हाँ मुझे एक युक्ति सुजी है तू यहीं बैठ कर तमाशा देख हाँ आरे प्रेबो हाँ नहीं अरे मुर्क यह क्या किया मेरी सारी मेहनत पर पानी फेर दिया काले मू के राक्षष मैं तुझे श्राब देता हूँ अरे गनेश जी आप शमा करे मुनीवर समय नश्थ हो रहा था इसलिए मैंने आपका कारिया आसान कर दिया वो देखिए धन्य हो प्रभू मुझसे पैचानने में भूल हुई उसके लिए शमा चाहता हूँ नहीं मुनीवर आपने तो प्रित्वी लोग के भलाई के लिए बहुत बड़ा कारिय किया है युगों युगों तक ये कावेरी नदी इसी तरह बैती रहेगी और इसका जल प्रानियों को जीवन दान देगा वक्रतुंड महा काया सूर्य कोटि समप्रभा निर्विग्नम कुरुमे देवा सर्वकानेशु सर्वदा हमारी कहानी शुरू होती है हिमालय के सबसे उची परवत कैलाश परवत से यहां रहते हैं कनेश जी के पिता भगवान शिफशंकर और मा पारवती शिफशी के सबसे बड़े सेवक नंदी बैल है और उनकी बड़ी सी गणों की सेना है यही से शुरू होती है हमारे प्यारे बाल गणेश जी की कहानी एक बार मा पारवती ने नंदी से कहा नंदी मैं नहाने अपने महल में जा रही हूँ जब तक मैं आज्या न दूं किसी को भी महल के अंदर मत आने देना जो आज्या मा थे कि हमारे पकर एक बार देना कर दो कर दो जय हो भोले ना रास्ते से हटो अंदर जाने दो चमा करें प्रभू माह पार्वती ने कहा है कि किसी को भी अंदर ना आने दे अरे मूर्ख ये आदेश औरों के लिए है मैं तो उनका पती परमेश्वर हूँ परेहटो कर दो तो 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 झाल झाल प्रिये आप भीतर कैसे आ गए नंदी ने आपको रोका नहीं प्रिये वो मेरा दास है उस बेचारे की क्या मजाल जो मुझे रोके पर मैंने उसे पहरे पर बिठाया था उसे इस तरह मेरी आग्या का अपमान नहीं करना चाहिए था पर मैं तुम्हारा पती हूँ मुझे रोकने का क्या फाइदा? आपका कहना सही है प्रभू पर नंदी का इस तरह मेरी बात ना मानना धर्म संगत नहीं है क्रोध मत करो प्रिये उसे क्षमा कर दो वो थोड़ा कम बुध्धी का है नहीं ये नंदी ने ठीक नहीं किया लेकिन वो भी क्या करता है स्वामी भक्त है उसे अपने स्वामी को रोकने की हिम्मत नहीं हुई होगी मुझे एक ऐसा गंड चाहिए जो बुध्धी मान हो सास ही हो और मेरी आग्या का पालन करे मैं खुद एक ऐसा गंड बनाऊंगी जो जो बनाऊंगी जो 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 ज अम नवा शीवाई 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 अम नवाई अम नवा शीवाई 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 अम नवाई लंग झाल दोए बन्होब अन्होब लुड़को मुझाँ मुझाँ इष एफ बन्होबवार लुड़क। किर ये किरो कि लिएड़ उखल शर्णाइबर का architect कि अ प्बव्चर एग! क्रीर गे के प्रण से लिएगए अर्णाइबर जब आपको तर्द अंदेज देखो हमें और सतर्ट रहना होगा और कहीं भी हो सकता है आप लोग सब जान देगेगे शराज सोक अभी रहता है अर आई आई पर रहु भटे भटे। पर तयá हाज हचाँ जाचा हचा ह् हाँ हाँ गनेश, पुत्र गनेश, जी मा, पुत्र गनेश, जी मा, देखो पुत्र, मैं स्नान ग्रव में स्नान करने जा रही हूं, तुम द्वार पर बैठो, और जब तक मैं ना कहूं, किसी को भी अंदर मत आने देना, जो आगिया माते, मैं किसी को भी अंदर आने नहीं दूंगा, आप निश्चिंत होकर अस्नान करे, कहीं खेलने में भूल तो नहीं जाओगे, नहीं मा, आप चिंता ना करे, शमा करे प्रभू, आप अंदर नहीं जा सकते, नन्हे बालक, तुम कौन हो, और मेरा रास्ता क्यों रोग रहे हो, मैं गौरी पुत्र गनेश हूँ, और माता के आदेश का पालन कर रहा हूँ, उनका आदेश है कि जब तक वो आगिया ना दे, किसी खोबी भी भीटर आने ना दिया जाए, गौरी पुत्र, तब तो ये आदेश मेरे लिए नहीं है, क्योंकि मैं गौरी पती शिबशंकर हूँ, द्वार से हट जाओ बालक, कदापी नहीं, जब तक मा आगिया नहीं देती, मैं किसी को भी भीतर जाने नहीं दूँगा, जिद मत करो नादान बालक, सामने से हट जाओ, ये आसंबव है, देखो तुम मेरे क्रोध को नहीं जानते, रास्ता छोड़ो, वरना परिणाम अच्छा नहीं होगा, परिणाम चाहे जो भी हो, सूरिय पश्यम से निकल सकता है, चंद्रम अपना मार्ग बदल सकता है, पर मैं अपने धर्म के मार्ग से नहीं हट सकता हूँ, मूर्ख पालग, शान्त, शान्त प्रभू, जोटा सा बच्चा है, इसे मैं समझा बुजा कर हटाता हूँ, समझाने से ना माने, तुँ जबरदस्ती हटा दो, बालग गणेश, तुम मेरे स्वामी का गुस्सा नहीं जानते, बाते मत बनाओ, हिम्मत है, तुम मुझे हटा कर दिखाओ, मुझे मत ललकारो बालग, दरपोख हो तुम दरपोख, ऐसी बात है, तो मेरी शक्ती का सामना करो, सकते हो, मार डाला रे मार डाला सेना पतिगंड अपने रक्षकों के साथ जाओ और उस हठी बालक को हरा दो जो आज्या प्रभू चलो और उस जाला प्रू हर टो यह यह बाला अझ बाल प्रुड़ाँ प्रुड़ाँ बंखिट अनर्थ, घोर अनर्थ, घोर अनर्थ से में आकर यह क्या अनर्थ कर रहे हैं बालक गणेश को प्यार से समझाने के बजाए उसे परास्त करने के लिए गड़ों की सेना भेजी है मुझे बीच बचाओ करना पड़ेगा रुको यह क्या मुर्खता है एक अकेले बालक से इतने सैनिक लड़ रहे हो पीछे हटो पुतर गणेश आपको भी इस तरह हट नहीं करने चाहिए हट मैं नहीं पिता जी कर रहे हैं तुम्हें पिता की आग्या का पालन करना चाहिए मार्ग से हट जाओ पिता की आज्यका पालन करूगा तो मा की आज्यका क्या होगा और मा का आदेश मैं कभी नहीं टाव सकता जिद मत करो बड़ों की बात मानते हैं द्वार से हट जाओ मेरे लिए सबसे बड़ा स्थान मा का है मैं नहीं हटूँगा इसे युक्ति से हटाना पड़ेगा अन्यथा यदि भगवान शंकर को क्रोधा गया तो अनर्थ हो जाएगा देखो बालक, मेरी बात मानोगे तो तुम्हें पुरसकार दूँगा पुरसकार का लालच देकर आप मुझे बहलाना चाते हैं ये आपको शुबा नहीं देता ब्रह्मदेव मुझे दिक्षा मद्दो बालक, हट जाओ, नहीं तो अब डराने लगे, परंतु मैं डरने वाला नहीं हूँ इसे वश्मे करने के लिए बल प्रयोग करना पड़ेगा तुम्हें दंड देना ही पड़ेगा इस बालत पर ब्रह्मास्तर चलाना ठीक नहीं है नहीं होगा वह में लुप झाल च्छाल व्याह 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 कि ईमन!!! झेह झेह झेह! एफ… इहाँ… कि माझेदी खारे खाट्रा कि अएंग रड़ाउ लगडो गडिट एको ग्तार कर उभडो अडियं, गतार टही स्थ उobil जकार में डिट घगकी साथ ग्लीड़ कर दो कर दो कर दो कर दो गोर अनर्थ होने वाला है क्या हो आप रभू आप विचलित क्यों हो गए सब कुशल तो है ना देवी भगवान शंकर का क्रोध चरंसीमा पर है और वो तांडव कर रहे हैं शिव शंकर तांडव कर रहे हैं तब तो अवश्य कोई घौर विपत्ती आने वाली हैं हां हमें जल्द ही उनको शांत करने के लिए केलाश पर जाना होगा रभू मैं भी आपके साथ चलती ही इसी बहाने बहन-पा झाल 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 स्वामी ये मेरे पुत्र का वत कर दिया पुत्र गरेश पुत्र गरेश ये अपने क्या किया प्रार्णाथ क्रोध में अपने ही पुत्र का वत कर दिया और आप सब देवगर्ण चुप चाप खड़े ये तमाशा देखते रहे किसी को इस नादान बालक पर दया नहीं आए क्या एक नन्य से बालक को हराना इतना जरूरी था किस सभी देवता यहां इकठे हुए है बोलिए आप सब चुप क्यों है शान्त होगे आपका क्रोध इस नन्य से बालक के प्राण लेकर नहीं हुआ तो मेरे भी प्राण ले लीजिए मुझे अपना पुत्र वापस चाहिए जीवित आपको इसे प्राण दान देना होगा अन्य था मैं भी यहीं प्राण त्याग दूँगी यह आप क्या कह रहे हैं यह देवी मैं न्याय मांग रहे हूँ मेरा पुत्र निर्दोष था वो मेरे आग्या का पालन कर रहा था ख्रमा करें देवी यह असंभव है पुत्र को पुनर जीवित नहीं किया गया तो मैं भी प्राण त्याग दूँगी आपने क्रोध वश अपने ही पुत्र का वत कर दिया भोले नात अब आपको देवी पार्वती का आग्रह स्विकार कर बालक गनेश को जीवन दान देना ही होगा अन्यथा उनकी क्रोध की अगनी सारी सृष्टी को तैस नहस कर देगी वास्तों में देवी पार्वती का आग्रह अनुचित नहीं है क्रोध में आपने जो अनुचित कार्य किया है उसका यही प्राईश्चित हो सकता है भोले नात अंक और त्याक कर देवी पार्वती की प्रात्ना स्वीकार किजिए भोले नात यह संभव नहीं है मेरे शस्त्र के प्रहार से जो सर धड़ से अलग हो गया वो फिर से जोड़ा नहीं जा सकता तब तो यह कहीं उपाय है किसी और बालक का मस्तक जो आपके शस्त्र से ना काटा गया हो बालक गणेश के धड़ से जोड़ा जा सकता है सोचने में समय नश्ट मत कीजिए तुरंत अपने गड़ों को आदेश दीजिए जाओ किसी ऐसे बालक का सर लेकर आओ जिसका चेहरा उतर दिशा में हो और जिसकी मा अपने पुत्र की तरफ पीट करके सो रही हो जो आग्या प्रभू देर मत करो अगर समय निकल गया तो ये कभी जीवित नहीं हो पाएगा जो आग्या चलो जो आग्या प्रफ आग्या कर दो कर दिर कर दो कर दो दो प्रोद कर दो कर दो सकता दो में जो प्याजर्याओन एफ पॉब प्यारी ये झाल कि अ आखिए प्यारी टिरूर्प उप उब आखिए पॉब मैं हुड़ोा झाल पॉब अरे मूर्खो ये क्या ले आए प्रभू आपने जो आदेश दिया था उसके अनुसार यही एक बालक मिला हम उसका मस्तक ले आए हैं सोचने का समय नहीं है भोलेनात इसी मस्तक को जोड़कर बालक गनेश को जीवित करो हाँ अँण आपने अपने अपने प्रुश आपने अपने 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 प्रुश तर सक्षिवाए आपने अपने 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 समआ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो चाहिए माँ माँ लोदेवी यह जीवित हो गया आपने इसे जीवित तो कर दिया प्रभू परन्तु इस रूप में इसे देखकर सब इसका मसा खुड़ाएंगे चिंतित मत हो प्रिये ऐसा कुछ नहीं होगा मैं इसे वर्दान देता हूँ कि युगों युगों तक लोग इसकी पूजा करेंगे ये अद्भुद बालक प्रित्वी वासियों का कल्यान करेगा मैं इसे वर्दान देती हूँ कि जब भी कोई शुप कार्य होगा तो सबसे पहले गणेश का पूजन किया जाएगा ये बालक विध्या और बुद्धी का दाता होगा हर मंदिर और घर में इसकी स्थापना की जाएगी लोग इसे हमेशा लड़ूओं का भोग लगाएगी एक बार चन्दा मामा का भी गणेशी से पंगा हो गया था रात का समय था चारो तरफ वर्फीली पाहाडियों पर चान्दी बिक्रे हुए थी चलो एक चन्दी चलो ढ़ी पर चूलरा में बत्ति जिल्म minh-णेशा है हाँ मुर्ख मुशक गिरा क्यों दिया मैं क्या करूं यह सर पचानक मार्ग में आ गया शमा करें प्रभू शमा करें मैं जरा जल्दी में था मेरे सारे लड्डू गिरा दिये अच्छा अब तू ही इनको अब कहां भागेगा प्रभू, प्रभू, चरा संभाल करवा दिये, लगती है। मोटे गणपती पिल-पिले लड़ू लेकर गिर पड़े। मेरा मजाग उड़ाता है दुष्टु चंद्रमा, जा तेरे चेहरे की चमक जिस पर तू इतना गर्व करता है, नष्ट हो जाएगी। प्रभू, तु अपनी चान्दी नहीं बिखेर सकेगा, जो भी तुझे देखेगा, उसे भी कलंग लग जाएगा। नहीं, नहीं। ख्रमा करें प्रभू, मैंने दुर्भावना से कुछ नहीं कहा। मैं तो सहज मखौल कर रहा था, मुझे क्षमा करें। ये काला मू लेकर मैं कैसे जीऊंगा। आपका हरिदय विशाल है, मैं आपकी शरण में हूँ भगवान, मेरी चमक मुझे वाबस लोटा दीजिए। मुझे क्षमा केजे प्रभू, क्षमा केजे। क्षमा करें प्रभू, क्षमा करें। उठो चंद्र, आप स्वयम देवता हैं। किसी की शारेलिक कमजोरियों पर मजाक उड़ाना आपको शोबा नहीं देता। आप सत्य कह रहे हैं श्री गनेश, भविश्य में मैं कभी ऐसी भूल नहीं करूँगा। मुझे क्षमा करें। जी हाँ प्रभू, चांद की चांदी नहीं रहेगी, तो रात्री का क्या आनंद। क्षमा करें। चंद्रदेव, मैं आपको दिया हुआ श्राब पूरी तरह वापस तो नहीं ले सकता। परन्तु ये वर्दान देता हूँ कि आपके चेहरे की चमक धीरे धीरे जाएगी और धीरे धीरे वापस लोटाएगी। स्रिष्टी के लोग आपकी चानी से वन्चित नहीं होंगी। धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद।